जी।
और इस तरीके तक रखी है, कितने आदमी की ज़रूरत पड़ी?
हम्म। बस एक ड्राइवर, एक मैं खुद और एक ड्राइवर बस।
मेरे किसान भाइयों कमेंट करके आप बता दियो भाई इतनी बड़ी मशीन है और अगर दो ही आदमी कर सकते हो, एक प्यार और दुलार से ये बच्चा आया है, बड़ा गजब है, बड़ा मस्त है, कितना आदर भाव, कितना मान सम्मान प्यार इसने दिया है। गंगा की तरह पवित्र आत्मा के भगवान रूपी मेरे सारे किसान बहन भैया ने जेपी जाखड़ और फील्ड मार्शल कंपनी की तरफ से और मेरे सहयोगी कैमरामैन बंसीलाल जाट की तरफ से हाथ जोड़ के राम राम, नमस्कार, सत श्री अकाल, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। मेरे किसान भाइयों, आज आप पहुंचे हैं नर्मदापुरम और नर्मदापुरम का जो यू क्षेत्र है, ये गांव पिपरिया के नजदीक, पिपरिया तहसील है।
पिपरिया पिपरिया तहसील है।
तो आपका पहले तो अपने किसान भैया ने राम राम करो आपकी तरफ से।
राम राम भैया, राम राम।
भाई ये प्रशांत चौधरी है। प्रशांत चौधरी जी, आपका पूरा नाम पता एड्रेस बताओ।
मेरा नाम प्रशांत चौधरी है। मैं यहाँ पिपरिया तहसील के ग्राम पचलावाड़ा का निवासी हूँ, जो कि नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में आता है।
अच्छा, और आसपास के जो गांव है, गुआंडी गांव है अगल के बगल के, वो कौन कौन से लगते
हम्म। यहाँ से <clears throat> नर्मदा जी मात्र चार किलोमीटर दूर है।
हैं? इस तरफ।
नर्मदा जी यहाँ से चार किलोमीटर दूर है। आगे मेरे पास में पिपरिया शहर पड़ता है और उसके पास में विश्व प्रसिद्ध पचमढ़ी शहर पड़ता है, जो टूरिस्ट पॉइंट है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ,
तो ये बड़ा अच्छा खेती वाला क्षेत्र है मेरा।
लगभग सारा धान की बेल्ट हमने लग रही है और अच्छा पानी के संसाधन भी अच्छे हैं।
हाँ, लगभग लगभग। जी हाँ।
तो अब भाई आज आप ये पूरा बात करांगे जो आपकी कंपनी का फील्ड मार्शल 813 जो सुपर सीडर है उसके साथ में ऑल इन वन नहीं है, फील्ड मार्शल 813 ओनली सुपर सीडर है। और उसके साथ में अपने इस किसान भाई ने क्या क्या बिजाई करी, क्या क्या काम करे अभी तक, वो सारी जानकारी लेवांगे। तो प्रशांत भाई दिखाइए भाई चुगरदों को घुमा के एक बार, तो इससे सीडर है जो इसकी जो ये कंडीशन है ये दिखाओ भाई। अब जो ये खड़ा है किस हालात में खड़ा है, ये super power plus harrow, harrow की हालात में खड़ा है।
harrow हेर, हेरो की हालात में है।
तो अब ये रोटावेटर की हालात में नहीं है मेरे किसान भाइयों, चौगरदा घुमा के दिखा दो भाई। अब जो ये खड़ा है ये super power plus harrow, harrow की हालात में खड़ा है।
खड़ा खड़ा है।
अगर हम इसको नीचे की तरफ कर देंगे पीछे वाले पटेले को, तो मेरे साथियों, मेरे किसान भाइयों, ये बन जाएगा आपका सुपर पावर प्लस रोटावेटर। तो ये रोटावेटर भी खड़ा है मौके पे और ये हैरो भी खड़ा है, यानी कि एक ही औजार में मेरे किसान भाइयों जो आपने देखा है ये दो औजार खड़े हैं।
मौके पे हैरो भी खड़ा है।
और और भी बहुत सारी जो जानकारी है अपने किसान भाइयों तक देवांगे इस वीडियो में।
ज़्यादा से ज़्यादा तो भाई शेयर करो और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो भाई इस क्षेत्र के अंदर आपने एक नई चीज़ दिखाने वाले हैं। भाई इस क्षेत्र के लिए बिल्कुल नई चीज़ है, लेटेस्ट है।
बिल्कुल नई चीज़ है ये, लेटेस्ट है।
तो इसके साथ में क्या क्या काम किया आपने?
अब इसके साथ में <clears throat> ये पडलिंग करी है हमने, उससे पहले डीएसआर किए है, धान की बिजाई की है,
अच्छा डीएसआर धान की बिजाई किया है और मूंग की बिजाई।
मूंग की बिजाई भी की है।
भाई अभी तक मूंग की बिजाई और डीएसआर और गेहूँ की बिजाई आगे करेंगे, अभी तक गेहूँ की बिजाई नहीं की आपने, गेहूँ और चना की बिजाई नहीं किया।
आगे करेंगे अब ये नहीं, अभी गेहूँ चने की बिजाई नहीं करी है। नहीं,
तो इसका जो तीसरा पार्ट है वो भी मेरे किसान भाइयों आपने दिखावांगे, वो सामने गोदाम है, बड़े अच्छे तरीके से पार्किंग कर रखा है मेरे किसान भाइयों। आप लोग बताया करा भाई बिल्कुल छोटी सी जगह में आपकी जो ये FIELD MARSHAL 813 जो सुपर सीडर है, बिल्कुल थोड़े से दायरे में ये पार्किंग हो जाती है और इसके काफी प्रकार के औजार, ये काफी प्रकार का रूप ले लेती है। तो इससे आपका क्या फायदा और क्या नुकसान हुआ अभी तक?
एक ही मशीन से दो तीन काम हो गए हमारे, एक ही मशीन से दो तीन काम हो गए।
एक ही मशीन से हो गए। आ, क्या क्या काम हो गए आपके? जैसे आ,
जैसे सीडल की जगह इसकी सीडल से बोनी हो गई, रोटर के साथ इसमें <clears throat> पडलिंग हो गई रोटर से।
हाँ हाँ पढ़ लेंगे भी हो।
जी हाँ,
तो भाई जब पैडी करया करा, छड़ाई मचाई करया करा, अपने कन्हर करया करा, पाड़े काटिया करा, कद्दू करया करा, वो सारे काम हो गए आपके।
पूरे काम हो गए।
धान के लिए जमीन तैयार होगी।
धान के लिए ज़मीन तैयार हो गई।
तो और रोटावेटर के मुकाबले आपकी इस मशीन ने कैसा काम किया,
इसने बहुत बढ़िया काम किया।
कितना बढ़िया काम किया? क्योंकि आपकी जो जमीन है मेरे किसान भाइयों, ये वो जमीन है बिल्कुल जितनी कठोर है, अगर हम एमपी की बात करा तो एक यार रिकॉर्ड में भी है भाई, इससे कठोर मिट्टी कहीं और पूरे मध्य प्रदेश के अंदर है ही नहीं। वो जो अपना डाबर बोल दिया ना, डाबर से भी बहुत ज्यादा सख्त कठोर
बहुत बहुत सख्त मिट्टी है, काबड़ है ये,
काबड़, ये काबड़ मिट्टी के नाम से सरकारी कागजों में भी दर्ज है।
दर्ज है, दर्ज है ये मिट्टी।
तो ये काबड़ मिट्टी में हम खड़े हैं भाई, काबड़ मिट्टी में किस तरीके से कितना बढ़िया इसने काम कराया होगा,
इसने <clears throat> बहुत बढ़िया काम किया है।
बहुत बढ़िया काम करा।
जी
तो मेरे किसान भाइयों देखो, बहुत सारे जो किसान भाइयों के एक सवाल रहा करें, भाई जाखड़ साहब मारे तो इतनी करड़ी माटी है, इतनी करड़ी माटी है, तोड़ी ही चिप जे नहीं उतर दिए को नहीं, जे उसमें हमें बाया बोई करा नहीं भाई इतना ही जाओगा जितनी कम उसमें आयल ही है, नहीं तो वह ऊपर ऊपर है रो राग रहा है। तो उसमें कितनी गहराई में यू गया,
हाँ, करीबन पाँच छः इंच गहराई में
पांच छह इंच इतनी कड़ी मिट्टी में।
कड़ी मिट्टी में।
अगर आप करड़ी मिट्टी की बात करा और रोटावेटर है, वो तो सीधे जैसे अपना आधी टोड़ा होना इतने मोटे मोटे डगल पाड़ के और भगा देंगे। और एक दिन अगर जो उनका घाम लग गया, धूप लगी,
तो फिर तो फिर दिक्कत हो जाएगी।
दिक्कत हो जाएगी, उनको कोई फोड़ने वाला नहीं है, उनको भुरभुरा करने वाला नहीं है। तो इसने कैसे कराया वहां काम?
इसने बढ़िया करा है काम।
पीछे से कितनी बढ़िया शाइनिंग आई होगी।
<clears throat> बिल्कुल बारीक से थोड़ा तो ज़्यादा रहा क्योंकि कड़क ज़्यादा है।
हाँ हाँ, कड़क ज्यादा है,
ज़्यादा है मगर काम बढ़िया करा है।
मतलब एक बर्फी टाइप बना दिया होगा।
हाँ, बर्फ
अगर हमें उस रोटावेटर, हम रोटावेटर की बात करें तो वो तो पूरा आधा के आधे बगावे, आंधले के आंधले भगा देगा, लेकिन इसने उसको बर्फी आकार में जरूर बना दिया,
हम्म। हाँ हाँ। बर्फी हाँ, थोड़े बड़े रहे मगर बढ़िया।
पेड़ा बर्फी के आकार में बनाया।
हाँ, पीछे जो रोलर लगा है उससे बड़ा काम हो गया है, एक सार हो गया पूरा।
हाँ, ये इतनी काबड़ मिट्टी है भाई, आपने देख लिया, अपने किसान भाई ने प्रशांत चौधरी ने जो बताया भाई इतनी कड़क मिट्टी है। या अगर हम देखें, इधर देख रहे थे, अगर कपड़ों के चिमड़ गई या चप्पल के लग गई जूता का तो क्या क्या किलो के हो हैं,
ये तो चौगने हो जाएंगे फिर, चौगने चौगने चिपटती है।
चौ चौगुना चिमट जाती है, तो चौगनी चिमट जाती है। और एक चिचड़ और खलीला भैंस का ला गया पशु का ला गया रहा है, उसने तो आप धक्का ने तोड़ सका, लेकिन वह मिट्टी या चपजे नहीं, उसने जल्दी यहाँ पे तोड़ नहीं सकते, इतनी कठोर मिट्टी।
नहीं नहीं, निकाल नहीं सकते सूखने के बाद, कठोर मिट्टी है बहुत।
और भाई दिखावांगे आपने, ये देखो लेके चलांगे। चलो प्रशांत भाई, आप ट्रैक्टर अपने किसान भाई के पास हैं, कितने बड़े जमींदार हो आप?
है, काफी जमीन है, चौदह पंद्रह एकड़ का काम है।
चौदह पंद्रह एकड़ का टोटल अपने परिवार की जितनी भी आप खेती करते हो, कितनी खेती आप टोटल करते हो?
जी। जी जी जी।
क्योंकि ट्रैक्टर मैंने देखा आपके पास काफी सारे ट्रैक्टर खड़े थे।
हाँ, पचास साठ एकड़ जमीन।
पचास साठ एकड़ है।
जी।
तो भाई पचास साठ एकड़ की जो है बाई है, जुताई है, बिजाई है, वो अपने किसान भाई करे हैं। और भाई लगभग सारी मेड़ के ट्रैक्टर हैं, छोटा भी है बड़ा भी है। और ये देखो भाई पिल्ला आ गया साथ में। ये ये होता है भाई अपने किसान का एक सच्चा साथी, कितना प्यारा है, देखो कितना लाड है। हम हरियाणा से आए हैं और कितने एक प्यार और दुलार से ये बच्चा आया है। बड़ा गजब है, बड़ा मस्त है, कितना आदर भाव, कितना मान सम्मान प्यार इसने दिया है। तो ये क्या नाम है इसका?
टाइसन है इसका नाम।
टाइसन। वाह टाइसन बेटा वाह, कितना लाड से आया है। देखो भाई एक इंसान भी शायद इतना प्यार ना करे, लेकिन ये देखो बच्चा आपने देख लिया होगा, ये एक हमारा प्यार होता है अपने एक वो कहा करें रुखाली, अगर यू दो टूक खावेगा तो सारी रात यू रुखाली भी करेगा अपनी। भाई पशु आ जाएगा, कोई ओपरा जानवर आ गया तो रुखाली के लिए रहता है।
रखवाली।
सख्त ड्यूटी अपने जो है ये भाई अपना ये डॉगी देता है क्या टाइसन। तो भैया देखो भाई, ये दिखाइयो, और ये देखो भाई थ्रेसर दिखाओ पहले तो तीन चार मेल के थ्रेसर ले रहा है, क्या क्या फसल हो वहां अपने उरे है।
कौन सी कौन सी फ़सल आ गई?
ये तीन फ़सल के है, वो गेहूँ चने के लिए है, ये धान के लिए है, ये इससे नया धान के लिए है।
अच्छा। अच्छा नया धान के लिए, मुच्छल धान के लिए क्या?
जी मुच्छल मुच्छल धान के लिए जी।
क्योंकि मुच्छल के अगर जो मूछ टूट जाती है तो उसके भाव बिगड़ जाते हैं।
भाव बिगड़ जाएँगे।
तो इस वजह से मुच्छल के लिए आप स्पेशल लेके आए।
स्पेशल लेकर आए।
तो अब ये सुपर सीडर की हम बात कर लें भैया, बिल्कुल थोड़ी सी जगह में पार्किंग आ रही,
हाँ जगह जरा सी जगह ली इसने एक एक साइड खड़ी हो गई।
जरा सी जगह नहीं। अच्छा इसमें या छोड़ छोड़ा जोड़ी आपने करी, ड्राइवर और एक हेल्पर, वो कमेंट में आपने देना है या वीडियो किसी को लागी है या जानकारी किसी को लागे है, भाई ज़्यादा से ज़्यादा तो इस वीडियो में शेयर करो और कमेंट बिल्कुल करने हैं मेरे किसान भाइयों, क्योंकि हम एक नए क्षेत्र में अपने मध्य प्रदेश में लेके जा रहे हैं और जितने भी मध्य प्रदेश के अपने किसान भाई देखे हैं, आज आप मौका पूरे कौन सा गाँव है ये?
ये पचलावरा गाँव है।
पचलावरा गाँव है और पिपरिया इसकी तहसील है। और मैं उर्ली तरफ़ और देखा ये एक बार तो आपने देखा हुआ बिल्कुल अच्छा चारों तरफ़ से दिखाई के बड़ा गजब तरीका था आपने भाई इसको लगा रखा है, पार्किंग कर रखा है और इसी के साथ में आपने धान की बिजाई कर दी। एक बार बतावा भाई, क्योंकि प्रशांत भाई थोड़ा दूरी पर रह गया था या हम थोड़ा अंदर आ गए थे, तो प्रशांत भाई इसी के साथ आपने सारी जो धान की बिजाई है डायरेक्ट, कितने किलो बीज आपने छोड़ा,
धान की बिजाई इसी से करिए। जी हाँ। <clears throat> थोड़ा ज़्यादा गिर गया पंद्रह किलो गिर गया।
कितना गिरा? पंद्रह किलो प्रति एकड़ डाल दिया।
प्रति एकड़ डल गया।
और पंद्रह किलो प्रति एकड़ आपने डाल दिया, बहुत ज्यादा डाल दिया। अगर हम बात करें मेरे किसान भाइयों, ज्यादा से ज्यादा सात और आठ के जी अगर पानी ठीक ठाक है, अगर वह जमीन अपनी बीज नहीं रखती है, पूर्ण रूप से सौ परसेंट अंकुरित अपना देता है अपनी धरती माता, तो आप इन्हें लगभग साढ़े चार और पांच के जी धान का बीज छोड़ना चाहिए। यही है डिमांड तो विभाग की तरफ से।
डिमांड तो यही थी मगर अब पहली बार था तो ज़्यादा लग गया।
पहली बार था तब ज्यादा लग गया। और ये खेत भी आपने दिखण लाग रहा होगा, आपने देखने लग रहे ये, ये इसकी बजाई तो भाई आपने दिखता होगा कितना बढ़िया अच्छा तरीका था।
जी हाँ।
अच्छा तेरह के तेरह पूरा बो रखा है आपने भाई।
पूरे पूरे तेरह पोर से।
ये देखो भाई आगे वाले जो आपने एक वो आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है और किसान सब खुद सिखाता है अपने किसान भाइयों। जो खाद वाली जो मशीन है आगे की, इसी के साथ धान की डायरेक्ट बिजाई कर रखी है, ना कि अलग से पीछे से जो एक अलग डीएसआर जो ऑल इन वन बोलती है FIELD MARSHAL कंपनी, वो नहीं है।
एक सिंपल सुपर सीडर से भी धान की बिजाई कर रखी अपने किसान भाई ने। तो ये तो कंपनी तो अलग डिमांड करती है, आपने सीधा इसी से कर दिया।
अब हमने पहली बार प्रैक्टिकल किया है, परखा है, अब उसमें जो सुधार रहेंगे वो करेंगे पूरे।
परखा है आपने। हाँ और कंपनी को भी एक नए किसान से मतलब ऐसा लगा, एक बड़ी खुशी हुई रे, धान की जो बिजाई है आपने दिखने लग रही है भाई। यू देखो सारा जो टोटल एरिया है, कितना एरिया बिजाई किया होगा आपने?
ये पंद्रह एकड़ बिजाई करा है।
पंद्रह एकड़ सारा इसी के साथ बिजाई कर रखा है।
हाँ इसी इसी से।
तो ये देख लो भाई सारा पंद्रह का पंद्रह एकड़, और इसमें खरपतवार भी नज़र नहीं आ रहा ज़्यादा।
इसमें <clears throat> खरपतवार नाशक दवा डल चुकी है, बाकी अभी नहीं है।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
तो ये देखो भाई खरपतवार नाशक दवाई पहले डाली या बाद में डाली?
नहीं डीएसआर करने के बाद, उगने के बाद डाली है।
उगने के बाद। और सूखे में बोनी की थी।
सूखे में बोनी की थी, ऊपर से पानी लगाया है इसमें <clears throat> और फिर खरपतवार नाशक डाली।
अच्छा। तो ये देखो भाई जो सूखे में बोनी कर रहे हैं मेरे किसान भाइयों, आपने स्क्रीन पे दिखाई भी देता होगा। जो सूखे में बोनी जिस टाइम कर रहे हैं, ये फोर बाई फोर ट्रैक्टर है और न्यू हॉलैंड का है तो कितने एचपी का है?
न्यू हॉलैंड का। ये पैंसठ एचपी का है।
पैंसठ एचपी है।
जी।
क्या, क्या बोलते हैं इसको छत्तीस या छत्तीस भी या छप्पन बीस?
छत्तीस बीस, छप्पन बीस छप्पन बीस।
तो मेरे किसान भाइयों ये है छप्पन बीस। तो भाई आपने हालात भी बिल्कुल अच्छे तरीके से आपने संभाल के रखी हुई है भाई मशीन। और पार्किंग करनी हो तो मेरे किसान भाइयों ठीक इसी तरीके से पार्किंग करनी चाहिए। अरे आपने बाहर लेके चला है गोदाम का जो एरिया है और जो आपने एक रख रखाव अपने औजारों के दिखाया, बिल्कुल तेल पानी लगा के बिल्कुल अच्छे तरीके से अपने किसान भाई का जो रख रखाव है, जो हमारी खेती के अंदर जितने पेस्टिसाइड है, खाद है, दवाई है जो डालते हैं, बड़े अच्छे तरीके से अलग से रखी हुई है वह पूरे खेत के अंदर। और ये भाई यू सारा का सारा जो खेत दिखा है, ये तो सारा छड़ाई मचाई करके लगाया हुआ, ये सारा मचाई वाला है।
ये ये मचाई वाला है। हाँ।
तो ये देखो भाई, ये जो मचाई में अब जो मशीन चल रही है मेरे किसान भाइयों, इस तरीके से अपने किसान भाई ने अपने पूरे खेत को मचाई, छड़ाई और जो कन्हैर बोलते हैं, पाड़े काटते हैं, जो कद्दू करते हैं मेरे किसान भाइयों, ये देखो इस तरीके से इसने पूरे खेत को एक मुलायम कैसा लगा, मतलब क्या एक सीन बना जब खेत में जब इस तरीके से इतना मुलायम और इतना मतलब एक लचीलापन ज़मीन में के अंदर आ गया, मक्खन जैसा कर दिया।
हाँ। नहीं, इसने लचीलापन, लची मक्खन जैसा कर दिया था खेत, मक्खन जैसा।
अगर हम अदर रोटावेटर से करते तो क्या आ, कैसा होता?
उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, थोड़े से ढेले हाँ।
वो ढेले से रह जाते हैं, वो गैर से रह जाते हैं, क्योंकि चीड़ापन है इस ज़मीन के अंदर, कड़कपन चिपकती है, बिल्कुल उतरती नहीं है।
हाँ, कड़कपन है इसमें, चिपकती है ये मिट्टी, तो देर में हो पाती है ये, वो काम इसने थोड़ा जल्दी कर दिया।
हाँ ये हाँ ये वैसे भी मशीन को भी ब्लॉक कर लेती है, इतनी कड़ी मिट्टी है।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
कई बार तो जैसे एक ये हो जाता ना भैया, तो बिल्कुल शमी होगी रे बोले माटी तो न्यू है भैया, धरती माता अपना रूप पावे नहीं, या न्यू चमड़ के भी खड़ी हो जे है। और ये देख या इस तरीका से चमड़ा है या दिखण लाग रही।
तो मेरे किसान भाइयों, अपने किसान भाइयों ने क्या कहना चाहोगे?
<clears throat> ये कहना चाहेंगे कि जैसे अपन रोटर ले रहे हैं तो अपन को सुपर सीडल तरफ़ जाना चाहिए और FIELD MARSHAL से हमारा बढ़िया चला है काम।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
अच्छी साइज़ में है ये, आठ फीट की साइज़ लेके जा रही है।
अच्छा, जो आ, सीधी सी बात तो यह है, बहुत सारी कंपनी मतलब एक आ, कोई किसी तरीके से सुपर सीडर बना रही है, कोई किसी तरीके से बना रही है, और बहुत सारे डीलर के आपके पास फोन भी आए होंगे, बहुत सारी कंपनियों के भी फोन आए होंगे, तो आपने वो क्यों नहीं खरीदा और ये FIELD MARSHAL क्यों खरीदा? कोई खास वजह?
खास वजह ये है कि इसका हमें डेमोस्ट्रेशन मिल गया हमारे बाजू में ही, बाजू ढांडिया गांव में।
कौन से गांव में थी? आपकी जान पहचान के हैं वो?
हाँ, हमारी जान पहचान के हैं।
रुद्र भाई पटेल।
रुद्र रुद्र पटेल।
रुद्र भाई पटेल ने इनको बताया कि भाई ये,
ये सीडल आप सुपर सीडल ये देखो।
हाँ, क्योंकि लगातार तीन साल से वो चला रहे हैं
हाँ हाँ, उन्हें उसमें बढ़िया।
और लगातार तीन साल से उसके भी कोई मेंटेनेंस वगैरह किसी
नहीं नहीं, कोई अभी तक कोई मेंटेनेंस नहीं, उनको भी नहीं आया।
नहीं आया। तो मेरे किसान भाइयों, ईब देखो आपने जो ये परचेज करा है तो ये कहाँ से परचेज करा?
ये हमने <clears throat> Hoshangabad से परचेज़ किया है।
होशंगाबाद कितनी दूर पड़ता है यहाँ से?
यहाँ से पचहत्तर किलोमीटर।
पचहत्तर किलोमीटर।
जी हाँ।
तो आप पचहत्तर किलोमीटर गए तो इधर नजदीक आपका जो क्षेत्र है मैंने देखा बनखेड़ी भी है, पिपरिया भी है, और कौन सा क्षेत्र लगता है नजदीक जो शहर है?
गए। पिपरिया है, बरेली है।
बरेली है, बरेली भी नजदीक रहेगा।
बरेली हाँ, नज़दीक ही है।
तो आपने इधर ये नहीं मिला,
हाँ, ये इसकी डीलरशिप नहीं थी यहाँ पे।
इधर ये डीलरशिप नहीं थी, तो आप क्या कहना चाहोगे, कंपनी को क्या कहना चाहोगे आप?
कंपनी को यही कहेंगे कि डीलरशिप हमारे पास में भी आ जाए तो बढ़िया रहेगा। सहूलियत आगे जो भी हमें कोई परेशानी आती है तो उसका हमारे को पास में मिल जाएगा सुझाव।
बिल्कुल भाई, मेरे किसान भाइयों, एक सस्पेंस रहता है अपने किसान का। अगर कोई भी देखो ये जीरो मेंटेनेंस कंपनी बोल के देती है, फिर भी मशीन करी है, अगर कोई भी कंप्लेंट आ जाती है, कोई मेंटेनेंस आ जाता है, तो ये कंपनी के लिए भी एक सुझाव है, नजदीकी डीलर होना चाहिए।
नज़दीक होना चाहिए डीलर।
और मैं कंपनी की तरफ से मेरे किसान भाइयों बता दूं, सबसे पहले प्राथमिकता ही डीलरशिप के लिए अपने किसान और जवान के लिए कंपनी ने ऑफर कर रखा है। अगर प्राथमिकता रहेगी उस क्षेत्र की तो सबसे पहले किसान से अगर अपना आ, कोई किसान भाई व्यापारी बनना चाहता है तो सबसे पहले प्राथमिकता डीलर उसी को बनाया ही जाता है। तो यह कंपनी का सुझाव ठीक है?
नहीं, ये बढ़िया है, पास हो जाए और अपना ही किसान कोई हो जाए डीलर तो बहुत बढ़िया बात
हाँ, और प्राथमिकता भी डीलर की बजाय, एक व्यापारी की बजाय अपने किसान और जवान को प्राथमिकता के आधार पे डीलर बनाया जाता है, एक किसान से व्यापारी बनाया जाता है।
जी।
FIELD MARSHAL कंपनी ही ऐसा पायदान अपने किसान भाइयों को दे रही है।
कोई भी अगल बगल का किसान भाई अगर इस कंपनी की डीलरशिप लेना चाहता है तो आसपास के क्षेत्र के एरिया की डिमांड कितनी होगी?
डिमांड तो देखिए यहाँ पे <clears throat> तीन फ़सलों का एरिया है ये तो डिमांड तो काफ़ी है, डिमांड की कोई कमी नहीं है।
हाँ हाँ। कोई कमी नहीं है। बहुत ज़्यादा डिमांड है बहुत ज़्यादा लोग आपके इधर अगल बगल देखने के लिए भी आए।
बहुत बहुत। हाँ हमारी मशीन देखने के लिए आए।
बहुत ज़्यादा किसानों के फ़ोन भी आपके पास आए होंगे।
फ़ोन फ़ोन आ रहा है।
भैया प्रशांत भाई ये क्या लेके आ गए प्रशांत चौधरी जी?
<laughs> पूछने लगाते हैं कि कैसे काम करती है क्या क्या काम हो जाता है।
हाँ हाँ।
कैसे कितना लोड ले रही है, कितना काम निकाल रही है।
तो तो आपकी नज़र में ये अपने किसानों ने परचेज करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए?
<clears throat> करनी चाहिए परचेज़ तो जी हाँ।
करनी चाहिए। तो क्योंकि क्यों करनी चाहिए मेरे किसान भाइयों? इसके साथ में बहुत ज़्यादा अगर हम बात करें आपका गाँव इधर कितनी दूर है?
यहाँ से एक किलोमीटर है गाँव, ये खेत है हमारा, यहाँ से एक किलोमीटर है गाँव।
एक किलोमीटर। हाँ मान के चलो आपने जैसे मूंग बिजाई किया, आपने धान सीधा डायरेक्ट बिजाई किया, अगर आपने पहले इस तरीके से कोई भी धान या मूंग बिजाई करना पड़ता तो आप कितनी बार खेत में आना जाना होता इस मशीन से पहले?
अब <clears throat> इस मशीन से पहले चार बार एक फ़सल के लिए चार बार आना पड़ता है, इसमें दो बार आए हैं बस।
इसमें दो बार आए।
जी हाँ।
तो देखो भाई, चार बार आना जाना पड़ता, लेकिन इसके लिए सिर्फ़ दो ही बार आए। तो दो बार क्यों आए? क्योंकि आपकी जो कड़क मिट्टी थी, आपने पहले ढेले बनाए रोटावेटर के साथ,
ढेले बनाए उसके। जी हाँ। हल के साथ गहरी गहरी जुताई करी और फिर डायरेक्ट इसको चला दिया।
हल के साथ, फिर रोटावेटर। डायरेक्ट अच्छा डायरेक्ट ही चला दिया। तो पहले तो पुलाव चला दिया मेरे किसान भाइयों, और फिर सीधा सुपर सीडर चला दिया।
सुपर सीडर चला दिया।
तो वो जो ढेले थे वो सारे फोड़ के बिल्कुल छोटे छोटे आकार में उसने कर दिए, और फिर उसमें आपने पानी दे दिया।
बारीक बारीक छोटे कर दिए उसने।
और मूंग
मूंग में पानी नहीं, उसमें तो डायरेक्ट सूखे में बो दी मूंग इसी से।
अच्छा वो उसके लिए सिर्फ़ एक ही बार आना पड़ा।
हाँ एक ही बार, एक ही बार।
तो ये देखा भाई मेरे किसान भाइयों, जो आपकी कंपनी है, फील्ड मार्शल कंपनी है, जो आपकी कंपनी है मेरे किसान भाइयों, बिल्कुल अपने खेतों में जाके आज अपने प्रशांत चौधरी भाई के पास हम पहुँच रहे थे। तो मेरे किसान भाइयों, यह वीडियो आपने कैसी लगी, या जानकारी कैसी लगी, और कमेंट बॉक्स में तो अपनी राय ज़रूर दें, कमेंट ज़रूर कराया करो भाई, क्योंकि बहुत सारे सुझाव भी अपने किसान भाई इस मशीन के बारे में, इस कंपनी के बारे में मेरे भाई दे सकते हैं, बेझिझक दे सकते हैं। क्यों दे सकते हैं? ये आपकी अपनी ही कंपनी है मेरे किसान भाइयों, असल मालिक आप ही हैं इसके, क्योंकि यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
जी।
अगर हम बात करें, यहाँ हम आपके एरिया में आए, आपके जितने भी सुझाव हैं वो सारे डायरेक्ट कंपनी के पास पहुंचती है। और मेरे किसान भाई जितने भी सुझाव देते हैं, कंपनी उन सुझाव की अपने किसान ने जितने भी सुझाव दिए हैं उसकी कदर करती है, उस पे प्रयास करते हैं कि भाई अपने किसान की ये डिमांड थी तो इस तरीके से भी उस क्षेत्र के लिए मशीन तैयार हो जाए।
जी हाँ, तो ये <clears throat> सुझाव जो लेके जा रहे हैं तो वो उसका उपयोग करेंगे जाके और उसका फ़ायदा हमें ही मिलेगा वापस आके।
बिल्कुल मिलेगा। तो इसी वजह से मेरे किसान भाइयों, ये किसानों की कंपनी है, ये आपकी अपनी कंपनी है। और इस वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा तो कर दो शेयर। और भाई इब आसपास का जो जिला है, कौन से कौन से ज़िले लागे?
नरसिंहपुर आगे लगता है।
अच्छा आगे नरसिंहपुर लगा, रायसेन बाद में लगा, ये नर्मदापुरम आ गया।
जी हाँ, रायसेन बाजू में लगता है और ये नर्मदापुरम ज़िला है।
तो भाई आज आप इस क्षेत्र में थे मेरे किसान भाइयों, और भाई ईब दे दियो हमने इजाज़त मेरे सहयोगी कैमरामैन बंसी जाट के साथ। भाई दियो इजाज़त, राम राम, धन्यवाद।